बीजेपी एक बार फिर अपनी चुनावी चाल को कामयाब बनाने में सफल हो गई। भले ही उसे बहुमत ना मिला हो, लेकिन फिर भी सूबे में एक बार फिर सरकार उसकी बन गई। manohar lal khattar के लिए सत्ता के ताले खुल गए हैं। ये सब संभव हो पाया है जेजेपी की चाबी की वजह से, जिसके बूते बीजेपी सभी विपक्षियों को मात देकर सत्ता के द्वार पहुंच गई। इसे कहते हैं कि भले ही जीत ना मिले, लेकिन सरकार में फिर भी हम ही बने।
मैं manohar lal CM पद की शपथ लेता हूं। पांच साल बाद एक बार फिर Haryana में शपथ ग्रहण समारोह हुआ, लेकिन अब की बार तस्वीर अलग थी, क्योंकि ये लाल पहले की तरह कमाल नहीं कर पाया। ये सत्ता उन्होंने खुद के दम पर नहीं बल्कि जेजेपी के साथ से हासिल की, जिसका इनाम भी dushyant chautala को डिप्टी सीएम के रूप में दिया गया। आज शपथ ग्रहण समारोह से पहले manohar lal khattar ने शपथ ली। उसके बाद जननायक जनता पार्टी के लिए Haryana में नायक बने dushyant chautala ने भी मंत्री पद की शपथ ली। इस पद से ज्यादा उन्हें अपने पिता ajay chautala के समारोह में शामिल होने की खुशी थी, लेकिन डिप्टी सीएम और पिता के साथ की ये खुशी उन्हें तब नसीब हुई जब उन्होंने अपनी चाबी से बीजेपी के लिए सत्ता का द्वार खोला है। manohar lal khattar के मंत्रिमंडल का विस्तार जल्द होगा। इसमें बीजेपी से आधा दर्जन के करीब और जेजेपी से दो लोगों को और मंत्री बनाया जा सकता है। आपको बता दें कि इस चुनाव में किसी भी पार्टी के पास बहुमत नहीं था। नब्बे सीटों वाली विधानसभा में जहां बीजेपी चालीस सीटों पर सिमटी थी, तो वहीं कांग्रेस के खाते में इकतीस सीटें गईं, जबकि पहली बार विधानसभा के दंगल में उतरी जेजेपी को दस सीटें मिली थीं। इन नतीजों ने सूबे में त्रिशंकु विधानसभा बना दी, जिसके बाद से ही सभी दलों ने सत्ता तक पहुंचने के लिए पूरा जोर लगा दिया। लेकिन आखिरकार बीजेपी अपने जोड़ तोड़ में कामयाब हो गई। उसने जेजेपी को ऐसा लुभाया या यूं कहें कि मजबूर किया कि बीजेपी के खिलाफ हुंकार भरने वाले dushyant chautala उसके साथ को तैयार हो गए। इसी साथ पर तो विपक्षी सवाल उठा रहे हैं, लेकिन अब सवाल उठाने वाले उठाते रहें। दुष्यंत को पिता से प्यार है, इसके लिए बीजेपी भी स्वीकार है। यही हाल बीजेपी का है जिसे सत्ता से प्यार है, इसके लिए उसे कोई भी स्वीकार है। db live ki report.